नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब वाले रेड बटन पर क्लिक कीजिए और नए वीडियोस की जानकारी पाने के लिए घंटी वाले यानी बेल वाले आइकॉन पर क्लिक कीजिए, जिससे आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। धन्यवाद।
चाँद की कलाएँ Phases of Moon. चाँद एक बहुत ही खूबसूरत और दिलचस्प चीज है। वो हमेशा से ही सपनों का, कविताओं का तथा विज्ञान का विषय रहा है। दोस्तों, आपने अभी तक एक चीज का निरीक्षण जरूर किया होगा कि आसमान में चाँद रोज अलग-अलग दिखाई देता है। उसका रूप हर दिन बदलता है। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? आज हम जानेंगे इसके पीछे का कारण। आज हम सीखेंगे विविध चंद्रकलाएं, उन चंद्रकलाओं के पीछे का कारण और पृथ्वी की कलाएँ। चाँद का पृष्ठ काफी अंधकारमय है और उसकी परावर्तता किसी फले या डामर जितनी ही है। फिर भी चाँद इतना उज्जवल कैसे नजर आता है? इसका कारण भी काफी सरल है। चाँद के पृष्ठ पे जो सूर्य की प्रखर किरणें आती है, वो किरणें चाँद परावर्तित कर देता है और यही परावर्तित किरणें हमें नजर आती है और चाँद अतिशय शुभ्र नजर आता है। अपने सौर मंडल में जितने भी गोलाकार पदार्थ हैं, उनकी एक बाजू जो कि सूर्य के सम्मुख है, वो उजली हुई नजर आती है और उसे हम दिन यानी कि डे कहते हैं। जबकि दूसरी बाजू जो कि सूर्य के सम्मुख नहीं है, वो अंधकार में नजर आती है, जिसे हम रात यानी कि नाइट कहते हैं। क्योंकि चाँद भी एक गोलाकार वस्तु है, इसके साथ भी कुछ यही स्थिति है। और क्योंकि चाँद पृथ्वी भूतल परिक्रमा कर रहा है, उसकी ये उज्जवल बाजू देखने का नजरिया हर दिन बदलता है, जिसके कारण अगर पृथ्वी से देखा जाए तो चाँद की विविध कलाएँ नजर आती है। आइए इस बात को और गहराई में समझते हैं। जब पृथ्वी चाँद और सूर्य के बीच में होती है तो हमें चाँद का उजला हुआ मुख संपूर्णपणे नजर आता है। मगर आप सोच रहे होंगे कि अगर चाँद पृथ्वी के पीछे है तो क्या पृथ्वी की परछाई चाँद पर नहीं आती?
नहीं, पृथ्वी की सूर्य भवताल की कक्षा और चाँद की पृथ्वी भवताल की कक्षा दोनों एक सतह में नहीं है, बल्कि चाँद की कक्षा पृथ्वी की कक्षा से किंचित झुकी हुई है, जिसके कारण पृथ्वी की परछाई चाँद पे नहीं आती और हम चाँद की उजली हुई बाजू संपूर्णपणे देख पाते हैं। और क्योंकि हमें चाँद की उजली हुई बाजू संपूर्णपणे नजर आती है, हमें पूर्णिमा का चाँद नजर आता है, यानी कि फुल Moon नजर आता है। पर अगर यही चाँद पृथ्वी के पीछे ना होते हुए अगर पृथ्वी के बाजू में हुआ तो हमें चाँद की आधी उज्जवल और आधी अंधकारमय बाजू नजर आती है। इसी को हम अर्धचंद्र कहते हैं। पर दोस्तों, अब अगर चाँद पृथ्वी और सूर्य के बीच में आता है तो क्या हमें उसकी उज्जवल बाजू थोड़ी भी दिखाई देगी? नहीं, हमें बस उसकी अंधकारमय बाजू दिखाई देगी, यानी कि हमें चाँद दिखाई नहीं देगा। तो देखा दोस्तों, यहाँ हमने सिर्फ चाँद की उज्जवल बाजू देखने का नजरिया बदला और हमें चाँद की भिन्न कलाएँ नजर आई। चलो अब इसे और अच्छे से समझते हैं। चाँद पृथ्वी के भवताल अपनी कक्षा में परिक्रमा करता है। यह परिक्रमा करने में उसे करीब एक महीना लगता है, बल्कि महीना यानी कि मास, इस शब्द का मतलब ही चाँद से जुड़ा हुआ है। चाँद को अपनी कक्षा में एक चक्कर काटने में जितना समय लगता है, उतने समय को एक मास यानी कि एक महीना, अ मंथ कहा जाता है। यह समय करीब उनतीस दशमलव पाँच दिन का होता है। अमावस्या, न्यू Moon. जैसे कि हमने देखा, जब चाँद पृथ्वी और सूर्य के बीच में आता है तब हमें केवल उसकी अंधकारमय बाजू नजर आती है, जिससे कि हमें चाँद आसमान में नजर नहीं आता। अमावस्या की स्थिति में चाँद अपनी कक्षा में सूर्य के सबसे नजदीक होता है, जिसके कारण अगर पृथ्वी से देखा जाए तो चंद्रोदय सूर्योदय के साथ और चंद्रास्त सूर्यास्त के साथ होता है। वर्धमान चाँद, क्रेसेंट Moon. क्योंकि चाँद पृथ्वी के भवताल परिक्रमा कर रहा है, अमावस्या के कुछ दिनों बाद देखा जाए तो चाँद पूरब की तरफ चला जाता है। अब हमें चाँद की उज्जवल बाजू का थोड़ा सा हिस्सा नजर आने लगता है।
इसी को हम वर्धमान चाँद यानी कि क्रेसेंट Moon कहते हैं। अब क्योंकि चाँद थोड़ा सा पूरब की तरफ़ आ चुका है, हमें चंद्रोदय सूर्योदय के कुछ घंटों बाद और चंद्रास्त सूर्यास्त के कुछ घंटों बाद नज़र आता है। दोस्तों, अगर आप अमावस्या के कुछ दिनों बाद आसमान में देखोगे तो आपको सूर्यास्त के बाद क्षितिज पे अस्त होता हुआ खूबसूरत सा वर्धमान चाँद नज़र आएगा। और दोस्तों, ये दृश्य बहुत ही खूबसूरत होता है। अर्धचंद्र, फर्स्ट क्वार्टर Moon. अमावस्या के करीब सात दिन बाद देखा जाए तो चाँद पृथ्वी के बगल में आ चुका होता है। अब हमें चाँद का आधा अंधकारमय और आधा उज्जवल हिस्सा नज़र आता है। इसी को हम अर्धचंद्र यानी कि फर्स्ट क्वार्टर Moon कहते हैं। कुबड़ा चाँद, गिबस Moon. अब अर्धचंद्र के कुछ दिनों बाद देखा जाए तो चाँद सूर्य से और भी पीछे आ चुका होता है। अब हम चाँद के उज्जवल पृष्ठ का काफ़ी हिस्सा देख पाते हैं। इसी को हम कुबड़ा चाँद यानी कि गिबस Moon कहते हैं। अभी जबकि चाँद सूर्य से काफ़ी पीछे तक आ चुका है, हमें चंद्रोदय सूर्यास्त के कुछ घंटे पहले और चंद्रास्त सूर्योदय के कुछ घंटे पहले नज़र आता है। पूर्णिमा, फुल Moon. अमावस्या के करीब दो हफ़्ते बाद यानी कि अर्धचंद्र के करीब एक हफ़्ते बाद अगर देखा जाए तो पृथ्वी चाँद और सूर्य के बीच में आ चुकी होती है। इसका मतलब हम चाँद की उजली हुई संपूर्ण बाजू देख पाते हैं। इसी को हम पूर्णिमा यानी कि फुल Moon कहते हैं। अब क्योंकि चाँद सूर्य के विरुद्ध दिशा में आ चुका है, हमें चंद्रोदय सूर्यास्त के समय और चंद्रास्त सूर्योदय के समय नज़र आता है। इसका मतलब चाँद पूरी रात आसमान में नज़र आता है। अब तक चाँद पृथ्वी के भौतल अपनी आधी कक्षा पार कर चुका होता है। पूर्णिमा के बाद चाँद और सूरज के बीच का अंतर वापस घटने लगता है। उसकी सारी कलाएँ वापस से नज़र आती है, बल्कि इस बार उल्टे क्रम में, यानी कि पूर्णिमा के कुछ दिनों बाद अगर देखा जाए तो हमें वापस से कुबड़ा चाँद नज़र आता है। इस बार चंद्रोदय सूर्यास्त के कुछ घंटों बाद और चंद्रास्त सूर्योदय के कुछ घंटों बाद नज़र आता है।
अगर आप पूर्णिमा के कुछ दिनों बाद आसमान में सूर्योदय के बाद देखोगे तो आपको क्षितिज पे अस्त होता हुआ खूबसूरत सा कुबड़ा चाँद नज़र आएगा। ये दृश्य भी बहुत खूबसूरत होता है। पूर्णिमा के करीब एक हफ़्ते बाद चाँद वापस से पृथ्वी के बगल में आ चुका होता है। अब तक चाँद अपनी कक्षा का तीन चौथाई हिस्सा पार कर चुका होता है। वापस से अर्धा चंद्र नज़र आता है। हम इसे थर्ड क्वार्टर Moon भी कहते हैं। अर्धचंद्र के कुछ दिनों बाद वापस से वर्धमान चाँद नज़र आता है और अमावस्या के करीब एक महीने बाद चाँद वापस अपनी जगह पे आ चुका होता है, यानी कि अपनी कक्षा का एक चक्कर काट चुका होता है और हमें वापस से अमावस्या नज़र आती है। तो दोस्तों, ये थी चाँद की सारी कलाएँ। क्या आपको पता है चाँद की तरह ही पृथ्वी की भी कलाएँ होती है? पृथ्वी की कलाएँ Phases ऑफ़ अर्थ जिस तरह चाँद से पृथ्वी की अलग अलग कलाएँ नज़र आती है, उसी तरह अगर चाँद पे जाके देखा जाए तो पृथ्वी की भी भिन्न कलाएँ नज़र आती है। अमावस्या के दिन, यानी कि जब चाँद पृथ्वी और सूर्य के बीच में होता है, पृथ्वी से चाँद की केवल अंधकारमय बाजू नज़र आती है। लेकिन यही अगर हम चाँद पे जाके देखें तो पृथ्वी का पूरा उजला हुआ पृष्ठ नज़र आता है। यानी कि अगर चाँद से देखा जाए तो पृथ्वी की पूर्णिमा नज़र आती है। और क्योंकि पृथ्वी की परावर्तता चाँद से कई गुना ज़्यादा है, पृथ्वी करीब पचास गुना ज़्यादा शुभ्र नज़र आती है। दोस्तों, क्या आपने कभी वर्धमान चाँद को ध्यान से देखा है? इसकी अंधकारमय बाजू संपूर्णपणे अंधकारमय नज़र नहीं आती। ऐसा क्यों होता है? जब सूर्य की प्रखर किरणें पृथ्वी पर आती है, तब पृथ्वी भी इन किरणों को परावर्तित कर देती है और ये किरणें चाँद के पृष्ठ पर जाके गिरती है, जिसके कारण चाँद संपूर्णपणे अंधकारमय नज़र नहीं आता। और वर्धमान चाँद का अंधकारमय भाग भी क्वचित उजला हुआ नज़र आता है। तो देखा दोस्तों, चाँद कितना खूबसूरत है। वो रोज एक जैसा होते हुए भी रोज अलग नज़र आता है। खुद की रोशनी न होते हुए भी रोशन नज़र आता है। तो आज हमने देखा कि कैसे चाँद अपनी कक्षा में परिक्रमा करते हुए अपनी विविध कलाएँ दिखा के जाता है। धन्यवाद। Thank you.